आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK by Diwan sir पे मैं स्वागत करता हूं। आज हम ये दूसरी क्लास पढ़ रहे हैं ऑब्जेक्टिव। इससे पहले हमने एक क्लास पढ़ रखी है ऑलरेडी, जिसने नहीं देखी वो ज़रूर देख लेना। और आज के बाद में टाइमिंग रहेगा अपना जो टेस्ट का है वो छः बजे का, छः बजे शाम को आपको डेली एक क्लास है ऑब्जेक्टिव मिलेगी। और बहुत ही जल्द कंप्यूटर की क्लास भी लेकर आ रहा हूँ और इसके साथ में एक मैराथन बारह घंटे की क्लास जो अपनी बुक है किताब की, पूरी किताब की मैं आपको बताऊं एक दिन में बारह घंटे में उसका सॉल्यूशन करवाऊंगा, ठीक है। तो टेंशन ना ले किसी प्रकार की कि जी हमें का क्लास नहीं हो रही हमारी, आपको क्लास मिल जाएगी। तो पहले क्वेश्चन का आंसर दीजिए, बहुत बढ़िया, वेल डन, शाबाश, कि मेवात जिले मेवात जिला कब बना था? तो मेवात जिला कब बना था? सिंपल क्वेश्चन, चार अप्रैल दो हज़ार पाँच को, यानी चार चार पाँच को मेवात जिला बनता है। दोस्तों अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए मेवात का अर्थ क्या है, तो आंसर क्या लगाएंगे? मेष की भूमि। क्या आंसर लगाएंगे? मेष की भूमि, ठीक है। एग्जाम में आ जाए कल को कि बताइए इसका अर्थ क्या होता है मेवात का, तो आंसर देंगे हम मेष की भूमि, ठीक है। ये एग्जाम में आ सकता है, नया क्वेश्चन है और ओरिजिनल डाटा है, टेंशन लेने की किसी प्रकार की जरूरत नहीं है। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, मेवात का नाम बदलकर नूह कब किया गया था? दो हज़ार पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। दीजिए शाबाश आंसर इसका। तो इसका क्या आंसर होगा? बिल्कुल बिल्कुल सभी का राइट आ रहा है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वेल डन वेल डन। तो इसका आंसर होगा दो हज़ार सोलह। दो हज़ार सोलह में बात करें यानी तारीख वो क्या थी, बारह प्लस चार इक्वल इसको बराबर है सोलह, यानी कहने का मतलब बारह अप्रैल दो हज़ार सोलह को जो नाम था मेवात इसका नूह कर दिया गया और जो नाम था गुड़गांव उसका गुरुग्राम कर दिया गया। और दो हज़ार सोलह में दादरी जिला भी बना है, तो ये साथ में ही याद रखना है। हरियाणा की दक्षिणतम विधानसभा सीट कौन सी है? शाबाश आंसर दीजिए, हरियाणा की दक्षिणतम विधानसभा सीट कौन सी है? जी बिल्कुल, हरियाणा की दक्षिणतम विधानसभा सीट फिरोजपुर झिरका है। कौन सी है? फिरोजपुर झिरका। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं। और उत्तरी विधानसभा सीट पंचकुला की कालका सीट रहेगी। उसके बाद में अगला, मेवात का प्राचीन नाम क्या था? मेवात का प्राचीन नाम क्या था? वैसे तो मेवात के बारे में बात करें प्राचीन नाम का ज़्यादा उल्लेख नहीं मिलता, लेकिन इस तरह एग्जाम में आ जाए तो सत्यम एवं पुरम करेंगे, सत्यम एवं पुरम, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में आगे यहाँ एक धारणा भी है कि गांधी जी ने ये नारा दिया था यहाँ पे, या उन्होंने आके यहाँ बोला था और मेवात के लोगों को आ, हरियाणा नहीं छोड़ने के लिए कहा था, वो पाकिस्तान जा रहे थे उस टाइम की बात है उन्नीस सौ सैंतालीस की।
मेवात का हथीन नामक स्थान मेवात से काटकर पलवल में कब दिया गया? यानी हथीन पहले कहाँ था? मेवात में था, तो ये पलवल को दिया गया, ये कब दिया गया? तो ये दोस्तों आपको पता होना चाहिए, पलवल जिला बना था तभी दिया गया था 2008 को। पलवल जिला बनने की दो तारीख है 13 अगस्त 2008, 15 अगस्त 2008। दोनों ऑप्शन में आ जाए तो 13 अगस्त करोगे, वरना 15 अगस्त आंसर रहेगा। 2008 में पलवल जिला बना था। उसके बाद में अगला क्वेश्चन, मेवात का क्षेत्रफल कितना है? अगर आप विकीपीडिया पे देखोगे तो आपको 1800 कुछ मिलेगा, 1800 1900 के समथिंग, लेकिन जो ओरिजिनल ऑफिशियली वेबसाइट पे चेक करें तो 1507 वर्ग किलोमीटर। मेवात का कुल क्षेत्रफल वर्तमान में 1507 वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, याद हो जाएगा ना, कोई दिक्कत नहीं, 1507 वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन, मेवात हरियाणा का कौन सा जिला बना था? बताइए। मेवात जिला काउंट कर लीजिए, बाईसवां जिला दादरी, इक्कीसवां जिला पलवल, तो बीसवां कौन सा हो जाएगा? मेवात। बिल्कुल, जिन जिन का आंसर आ रहा है बीस, उनका बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे चलें, मेवात की सीमा किस जिले से नहीं लगती है? तो मेवात है ये, इस तरह मैं मे, मेवात की बात कर लूँ, ये मान लेते हैं हम मेवात है, ये वाला मेवात है, यहाँ पे गुरुग्राम है, यहाँ पे पलवल है, यहाँ पे रेवाड़ी है, तो झज्जर यहाँ रह गया है ना, झज्जर की सीमा नहीं लगती। वेरी गुड, जिन जिनका आंसर झज्जर आ रहा है। मैप पता होना चाहिए हरियाणा का मैप कौन सा जिला कहाँ पे है, ठीक है, HARYANA GK पढ़ रहे हो, मैप आना चाहिए आप सभी को। मेवात किस मंडल में आता है बताइए, मेवात किस मंडल में आता है, किस मंडल में आता है, दीजिए आंसर। मंडल को हिंदी में संभाग बोलते हैं, तो ये जी फरीदाबाद में आता है। फरीदाबाद में अपने मेवात आएगा जिसे नूह बोलते हैं, और एक इसमें बात करें हम शामिल कर ले तो पलवल, ये तीन आते हैं। ठीक है दोस्तों, याद रहे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसके बाद में मेवात को जॉर्ज थॉमस ने मराठों के अधीन कब किया था? जॉर्ज थॉमस जो आयरलैंड के निवासी थे, उन्होंने जो मेवात था मराठों के अधीन कर दिया था, ये बात है सत्रह सौ तिरानवे की। राइट आंसर सी, सत्रह सौ तिरानवे। इन्होंने सत्रह सौ अट्ठानवे में जींद के कब्जे पे, जींद का जो किला था उस पे भी कब्जा किया था, है ना। तो बिल्कुल ये भी याद होना चाहिए जॉर्ज थॉमस के बारे में। उसके बाद में हुमायूं ने मेवात की सरकार किसे सौंपी थी? जो हुमायूं ने मेवात की सरकार है वो किसे सौंपी थी? तो वो हिंदयाल को सौंपी थी मेवात की सरकार। देखिए बाबर था ना, बाबर, बाबर इसने चार परगनों में बांटा था, ठीक है। एक तो दिल्ली, ठीक है, एक बात कर लूँ मैं यहाँ पे मेवात, और एक इसके बाद में बात कर लूँ हिसार, है ना, मेवात, दिल्ली, हिसार और एक है सरहिंद, एक कौन सा हो जाएगा सरहिंद। तो जो ये सरहिंद और हिसार है ना, ये दोनों, ये तो किसे दी थी? कामरान को। मेवात किसे दे दी थी? हिंदयाल को।
और जो अपने दिल्ली थी वो खुद रखी थी। ये बांटी किसने थी? हुमायूं ने बांटी थी, ठीक है। यानी ये सरकार जो दी थी ना हुमायूं ने दी थी, लेकिन परगने बनाए थे वो बाबर के टाइम के ही बनाए हुए थे। उसके बाद में अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, मेवात का लिंगानुपात 2011 के अनुसार कितना है? अल्यो, तो बताइए इसका आंसर, मेवात का लिंगानुपात 2011 के अनुसार कितना है? तो जी इसका आंसर क्या होगा? 906, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? 906। 2011 के अकॉर्डिंग अगर हम बात कर लें तो मेवात का जो लिंगानुपात है वो 906 था दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि मेवात सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है हरियाणा का। जी बिल्कुल, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला 906। आपको कई जगह ये 907 भी मिलेगा जो गलत है, ठीक है। कितना आएगा? 906 आएगा, याद रहे। उसके बाद में अगला, मेवात भारत का सबसे पिछड़ा हुआ जिला है साक्षरता में, लिंगानुपात में, आर्थिक रूप से ए और सी। तो जी आंसर आपके सामने स्पष्ट है, ए और सी, बिल्कुल सही। साक्षरता में भी पिछड़ा हुआ है और आर्थिक रूप से भी पिछड़ा हुआ है, लिंगानुपात में नहीं है। मैं अगर बात कर लूँ ना, जो रिपोर्ट आई थी 2011 में 640 जिलों की, 640 जिलों की, उनमें से मेवात का स्थान 420वां था। कौन सा स्थान था? 420वां स्थान था। लेकिन जो 2018 में रिपोर्ट आती है ना दोस्तों, 2018 में, उसमें लगभग 750 जिलों में रिपोर्ट आती है, सबसे लास्ट पिछड़ा हुआ मेवात को घोषित किया गया। तो बड़े दुख की बात है कि पिछड़ा हुआ जिला वो भी हरियाणा का होना चाहिए, बिहार का, ठीक है। तो भाई ये काफ़ी गलत बात है, है ना, हरियाणा से संबंधित। मेवात के हसन खान मेवाती ने किस युद्ध में राणा सांगा का साथ दिया था? तो पानीपत के, खानवा के, घाघरा के या चंदावर के? बताइए। शाबाश, वेल डन। किस युद्ध में साथ दिया था भाई हसन खान मेवाती ने राणा सांगा का? तो बिल्कुल खानवा का युद्ध जो कि 1527 में लड़ा गया था। खानवा का युद्ध किसके साथ में? तो राणा सांगा और बाबर के साथ युद्ध हुआ और इसमें विजयी रहे थे बाबर, है ना। और हसन खां मेवाती ने राणा सांगा का साथ दिया था। और मे-, हसन खां मेवाती मेडिकल कॉलेज भी कहाँ पे है? मेवात में है, ये भी आपको याद करना है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन, किसने 1265 में हरियाणा के लगभग सभी वन कटवा दिए थे? तो आंसर क्या आएगा? बलवन। बलवन ने लगभग 1265 में हरियाणा के सभी वन कटवा दिए थे। बहुत इंपॉर्टेंट है बलवन के बारे में, क्योंकि बलवन के टाइम में मेव जाति के लोग आक्रमण करते थे और उनसे दुखी होकर यहाँ पे उनसे बदला लेने के लिए उन्होंने क्या किया कि वन कटवा दिए, कहीं कोई छिप ना जाए, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है बलवन के बारे में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व मेवात से किसने किया था? ऑप्शन आपके सामने चारों दिए हैं, बताइए। शाबाश।
टाइम दे देता हूँ, थोड़ा टाइम कम मिल रहा है आपको कमेंट करने के लिए। हाँ जी, राइट आंसर क्या होगा? सदरुद्दीन। जिन जिन का आंसर सी आ रहा है उनका सभी का सही है। सदरुद्दीन थे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मेवात की ओर से नेतृत्व किया था, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है ये नेतृत्व, सभी के सभी याद करने पड़ेंगे। छुई मुई तालाब कहाँ है? सोना में, नूह में, होडल में, फिरोजपुर झिरका में। तो इतने में आंसर आ जाना चाहिए। छुई मुई तालाब है वो नूह में है। कहाँ पे दोस्तों? नूह में है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन, मूसा शेख की मज़ार कहाँ है? तो मूसा शेख की मज़ार सोहना में, नूह में, होडल में, फिरोजपुर झिरका में। तो मूसा शेख की मज़ार है वो भी नूह में है। कहाँ पे है? नूह में है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, शेख मूसा। और यहाँ पे हमने बात की छुई मुई, ठीक है। नू, नू मतलब नू नाखून, और नाखून को हम छूते हैं। देख, आपने देखा होगा चेयर पे बैठ के कोई पीछे से अगर हम अपने पैर ऊपर करके चेयर पे बैठे ना, और पीछे से कोई अगर कपड़ा मारे उसके, तो एक नू के नू जब नाखून के नाखून टच करते तो करंट महसूस होता है, है ना। तो नू मतलब छुई मुई, छूना नू को, इस तरह याद हो जाए मूसा शेख, ठीक है। मूसा शेख यानी चेयर पे किसे बैठाया था? मूसा को बैठाया था। याद हो जाने चाहिए भाई अपने सारे के सारे। बलबन के समय सर्वाधिक आक्रमण किस जाति के लोग करते थे? अभी अभी पढ़ के आए हम, मेव जाति के, है ना। और जो बात करें हर्षवर्धन था उसके टाइम में हुण जाति के, हर्षवर्धन के टाइम में हुण जाति के करते थे, और बलबन के टाइम में मेव जाति के लोग आक्रमण करते थे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, मेवात की साक्षरता दर कितनी है? पंद्रह पॉइंट एक, पचपन पॉइंट एक, छप्पन पॉइंट एक और बावन पॉइंट एक, सत्तावन पॉइंट एक। तो सही आंसर क्या होगा जी? बिल्कुल छप्पन पॉइंट एक। कई कहेंगे जी बावन है, कई कहेंगे जी छियासठ है, कुछ और आंसर आएगा। इन सभी की जानकारी के लिए बता दूं, ऑफिशियली ऑफिशियली स्क्रीनशॉट डाल सकता हूं अगर किसी के किसी को भी कोई समस्या आ रही है। टेलीग्राम ग्रुप ग्रुप का नीचे लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना। कल वाली क्लास के भी नहीं डाले मैंने, आज वाली क्लास के दोनों के इकट्ठे डाल दूंगा भाई, ठीक है, टेंशन ना लीजिए। छप्पन पॉइंट एक सबसे कम, अगर मैं बात करूं पिछले प्रश्न की, तो सबसे कम साक्षरता दर है वो मेवात की है हरियाणा में, पुरुष में हो या महिला में हो। मेवात विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? शाबाश, तोते उड़ा देंगे आज आपके। हाँ जी, दीजिए आंसर। मेवात विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? तो जी बिल्कुल राइट आंसर क्या रहेगा? 1980। मेवात विकास बोर्ड 1980 में बना था। याद होना चाहिए मेवात विकास बोर्ड कब बना था? 1980 में बना था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, देश का पहला मोबाइल कोर्ट, मोबाइल कोर्ट कहाँ बना था? देश का पहला मोबाइल कोर्ट कहाँ बना था? तो जी नूह में, बिल्कुल राइट आंसर। देश का पहला मोबाइल कोर्ट है वो नूह जिले में बना था। अगले क्वेश्चन पे चलें, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इंदौरी नदी का उद्गम स्थल है अरावली की पर्वत श्रृंखला से, मेवात की पहाड़ियों से, इंदौर से या इन सभी से? तो देखिए मैंने ये जानबूझकर ये प्रश्न बनाया है, क्यों? क्योंकि हो सकता है एक बार इंदौर भी आया था आंसर, मेवात की पहाड़ी में ही इंदौर है और मेवात की पहाड़ी अरावली पर्वत श्रृंखला का ही भाग है, तो उपरोक्त सभी राइट हैं। ठीक है, उपरोक्त सभी क्या है, सही है, याद रहे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन पे चलें, गांधी पार्क कहाँ है? गांधी पार्क कहाँ है? तो गांधी पार्क नूह में है। कहाँ पे है गांधी पार्क? नूह में है। बहुत इंपॉर्टेंट है, गांधी पार्क कहाँ है? नूह में है। अगला क्वेश्चन, मेवात की आरजू ने पाकिस्तान के किस क्रिकेटर से शादी की है? तो मेवात की जो आरजू है उसने पाकिस्तान के किस क्रिकेटर से शादी की है? तो हसन अली, बिल्कुल राइट आंसर हसन अली। क्या आएगा? हसन अली। एक है ना दोस्तों, एक क्वेश्चन और आता है, है ना, एक क्वेश्चन आपने सुना होगा कि एग्जाम में आ जाए कि बताइए कि मेवात की, मेवात या नूह की उस महिला का नाम बताइए जो पहली मुस्लिम, मुस्लिम महिला जो संस्कृत की लेक्चरार बनी है, संस्कृत की लेक्चरार बनी है, तो उनका नाम क्या है? शबनम बानो। क्या नाम है? शबनम बानो। यहाँ लिख देता हूँ मैं आपको जानकारी के लिए, ये लीजिए शबनम, शबनम बानो है वो पहली संस्कृत की लेक्चरार बनी है, जो पहली मुस्लिम महिला है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी शबनम बानो वाला। अगला क्वेश्चन आपके सामने, तैयब हुसैन का संबंध कहाँ से है? तो जो तैयब हुसैन थे उनका संबंध कहाँ से है? नूह से है। ये कौन थे? ये एक राजनीतिक थे। इन्होंने बात करें तीन राज्यों से चुनाव जीता था। कहाँ कहाँ से? पंजाब से, राजस्थान से और अपने हरियाणा से। तीन जगह से इन्होंने तैयब हुसैन ने चुनाव जीता था, तो ये नूह से संबंध रखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, झूमती हुई मीनार कहाँ है? तो झूमती हुई मीनार हरियाणा के नूह जिले में है। बिल्कुल राइट आंसर। झूमती हुई मीनार हरियाणा के किस जिले में है? तो झूमती हुई मीनार हरियाणा के जो बात करें तो यहाँ रहेगी अपने नूह जिले में। एक क्वेश्चन और करवा देता हूँ आपको मैं, एग्जाम में आ जाए कि काउंटी क्लब, भारत का पहला काउंटी क्लब कहाँ खुला था? करंट के अंदर है, वैसे करंट का तो नहीं, जीके का क्वेश्चन हो जाएगा। काउंटी क्लब हरियाणा में सबसे पहले कहाँ खुला था? भारत में सबसे पहले नूह में खुला था। ठीक है, याद हो जाएगा। एक क्वेश्चन और बता देता हूँ आपको अधिक जानकारी के लिए, इसके साथ में ही इसको रफ कर देते हैं। क्वेश्चन है कि क्लासिक गोल्फ है रिजॉर्ट कहाँ है? तो जो एग्जाम में आ जाए क्या लिखा आ जाएगा, इस तरह आएगा क्लासिक, Classic golf golf classic golf resort Nuh में है। ये 300 एकड़ भूमि पे दोस्तों फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, किस गांव का नाम गांधी ग्राम रखा गया? बताइए। मरोरा का, भोसेड़ा का या बासेड़ा का, उसके अलावा बात करें फिरोजपुर का, कनिया का, बताइए इनमें से कौन सा आएगा? गांधी ग्राम। तो जी आंसर रहेगा बी। ये जो बासेड़ा गांव है, इस ये नूह में पड़ता है, इस गांव का नाम दोस्तों गांधी ग्राम कर दिया गया। बासेड़ा का पुराना नाम बासेड़ा था, अब क्या नाम हो गया है? गांधीग्राम। और जो बात करें मरोरा गांव है, इसका नाम क्या कर दिया गया है? ट्रंप गांव, है ना, ट्रंप गांव डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर रखा गया है मरोरा गांव का नाम। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ऐतिहासिक गांव कोटला वह कोटला झील कहाँ है? एग्जाम में आ जाए कि ऐतिहासिक गांव कोटला या कोटला झील कहाँ है, तो ये जो कोटला गांव छः सात किलोमीटर दूर नूह में पड़ता है और कोटला झील भी यहीं पे स्थित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सही कथन बताइए। नूह में संगेली झील है, नूह में चंदेली झील है, चंदेली झील को उजीना झील भी कहते हैं, बताइए तो क्या आंसर आएगा इसका? सभी सही हैं। तो देखिए पहले का तो नूह में संगेली झील है, जी बिल्कुल सही है। नूह में चंदेली झील है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे चंदेली की जगह संगेली लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा? संगेली, है ना दोस्तों। संगेली झील का झील को उजीना झील भी कहते हैं। तो बिल्कुल अब राइट आंसर हो जाएंगे सभी के सभी, ठीक है। यह संगेली झील का उजीना है और ये संगेली और चंदेली दोनों नूह में है, तो ये दोनों राइट आंसर हो जाएंगे। आपको इनके बारे में ध्यान में रखना है। ये एक से एक इम्पोर्टेंट से इम्पोर्टेंट, सबसे अधिक अगर मुस्लिम कहाँ पे है तो सबसे अधिक मुस्लिम की बात कर लूँ मैं तो सबसे अधिक मुस्लिम है वो नूह ज़िले में है। और हरियाणा में मुस्लिमों की संख्या जो है वो लगभग सात परसेंट है, हिंदू सतासी परसेंट है लगभग, सिख लगभग चार परसेंट है, है ना, और बाकी अन्य दो परसेंट में आ जाते हैं। तो ये आपको याद करना है। इसके अलावा मैं बता दूं आपको कि नूह में है ना एक मंजीरा नृत्य प्रसिद्ध है दोस्तों, जो पुरुष प्रधान है। कौन सा? मंजीरा नृत्य। और रतवाई नृत्य जो पुरुष और महिला दोनों प्रधान है, वो भी यहाँ के लिए जाना जाता है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनके बारे में आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा मैं और बता दूं कि नूह ज़िले में चार तहसील हैं दोस्तों। कौन कौन सी तहसील हैं नूह में? एक तो नूह खुद तहसील है, है ना, एक फिरोजपुर झिरका तहसील है, फिरोजपुर झिरका, और एक तावड़ू, ये भी बात करें नूह में तहसील है, और एक पुनाना, ये कौन सी? पुनाना। टोटल मिलाकर चार यहाँ की क्या है? तहसील है। तो ये आपको याद करना है, नूह, फिरोजपुर झिरका और तावड़ू और Punhana. Very very important question रहेंगे। यहाँ एक उप तहसील है नगीना नाम की, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में और क्वेश्चनों पे चलें आगे, तो अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में मेवात में कितनी तहसील हैं? तो जी वर्तमान में मेवात में कितनी तहसील हैं? तो मेवात में वर्तमान में चार तहसील हो जाएगी ना। कितनी तहसील है? चार तहसील है, ठीक है। तो इनके बारे में आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। उसके बाद में अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मेवात में कौन सा नेशनल हाईवे गुजरता है? तो मेवात से नेशनल हाईवे गुजरता है दो सौ अड़तालीस ए। कौन सा? दो सौ अड़तालीस ए नेशनल हाईवे गुजरता है। लास्ट क्लास में क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से गलत बताइए, ठीक है। तो आपको इसमें से यहाँ लिखना था, मेरे को लिखना था यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा सही है, सही बताइए। तो अब ये चारों सही हो जाएंगे, ठीक है। तो गलत बताना था, गलत कोई था नहीं, तो यहाँ पे सही आंसर है, सारे ही ऑल राइट हैं, ठीक है, ए बी सी दोनों। तो ये क्लास थी, क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना दोस्तों। अच्छी लगी हो तो क्लास को शेयर और अधिक से अधिक लाइक कर देना, और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज के लिए धन्यवाद, मिलते हैं कल छः बजे, तब तक के लिए गुड बाय, राम राम, नमस्ते।